Good morning dear student. Today's topic is how do we conserve biodiversity. हम बायोडाइवर्सिटी को कैसे कंजर्व करेंगे? When we conserve and protect the whole ecosystem, जब हम पूरे इकोसिस्टम को इकोसिस्टम को कंजर्व या प्रोटेक्ट करने की बात करते हैं, its biodiversity at all level is protected. तो अगर हम इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट कर रहे हैं तो हम बायोडाइवर्सिटी के हर एक लेवल को प्रोटेक्ट करने का काम कर रहे हैं। We save the entire forest to save the tiger. अगर हम फॉरेस्ट को सेव कर रहे हैं तो उसके अंदर जितने भी एनिमल्स हैं, चाहे हम उसके अंदर बात करें बिगर मैमल्स की या फिर इनवर्टिब्रेट या वर्टिब्रेट की, तो हम सबको क्या कर रहे हैं वहाँ पर कंजर्व कर रहे हैं। This approach is called in situ. तो इसको क्या बोलते हैं? इसको इन सीटू अप्रोच बोलते हैं, यानी कि हम जब एनिमल को उनके नेचुरल रिसोर्स के अंदर या फिर उनके नेचुरल हैबिटेट के अंदर कंजर्व करने का काम कर रहे हैं तो इसे इन सीटू बोला जाता है, on site conservation. However, when there are situation where the where an animal or plant is endangered or threatened organism facing a very high risk of extinction in the wild in near future and need urgent measure to save it from extinction, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ex situ या फिर off site conservation in the desirable approach. तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनकी पॉपुलेशन कम है, जो इंडेंजर्ड हैं या फिर वो क्या है थ्रेटन्ड है, वो नेक्स्ट फ्यूचर में लगभग एक्सटिंक्शन की कगार में है, तो उनके लिए हम उनको क्या करते हैं, ex situ कंजर्वेशन की मेथड से उन्हें क्या करते हैं, कंजर्व करते हैं। पढ़ेंगे सबसे पहले in situ conservation. Faced with the conflict between development and conservation conservation many nation find to be unrealistic and economically not feasible to conserve all their biological wealth. Inversely, the number of species waiting to be saved from extinction far exceed the conservation resources available. तो क्या है यहाँ पर बहुत सारी ऐसे नेशंस हैं जो अपने कंट्री के डेवलपमेंट और जो स्पीसीज़ है उनके कंजर्वेशन के बीच में उनमें क्या है, कॉन्फ्लिक्ट है। वो ये बात का तय नहीं कर पा रहे हैं कि जो उनका बायोलॉजिकल वेल्थ है उनके नेशन के अंदर जितने भी जो बायोडाइवर्सिटी है या इकोसिस्टम है वो उनको कैसे कंजर्व करें। और इसके अलावा ऐसे बहुत सारे स्पीसीज़ हैं जो अभी भी वेट कर रहे हैं किस चीज़ का? एक्सटिंक्शन का। क्योंकि उनको क्या है, उनको कंजर्वेशन रिसोर्स उनके लिए अवेलेबल नहीं है, इस वजह से। On the global basis this problem has been addressed by immediate conservationist. They identified for maximum protection certain biodiversity hotspot region with very high level of species richness and a high degree of in endemism, that is species co- confined to be to that region and not found anyone anywhere else. तो इसके लिए जो कौन है बायो कंजर्वेशनिस्ट, वो क्या कर रहे हैं, वो ऐसे बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट का फॉर्मेशन कर रहे हैं जहाँ पर हाई लेवल पर स्पीसीज़ की रिचनेस हो और हाई डिग्री का वहाँ पर क्या हो, एंडेमिज्म हो, यानी कि सारे के सारे स्पीसीज़ केवल उस पर्टिकुलर हैबिटेट के अंदर ही पाए जाएँ। Internally, 25 biodiversity hotspot were identified, but subsequently 9 more have been added to added to the list, bringing the total number of biodiversity hotspot in the world to 34. तो इस प्रकार से पूरे के पूरे वर्ल्ड में पहले 25 बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट को बनाया गया, उसके बाद उसमें 9 और ऐड करके अब इनके टोटल नंबर कितने होंगे, 34। These hotspot are also regions of accelerated habitat loss. तो ये ऐसे रीजन्स हैं जहाँ पर क्या हो रहा है, बहुत तेज़ी के साथ स्पीसीज़ के हैबिटेट, हैबिटेट का लॉस हो रहा है। Three of these hotspot, Western Ghat and Sri Lanka, Indo Burma and Himalaya cover our country exceptionally high biodiversity region. तो इनमें से इन 34 में से केवल 3 कहाँ है, इंडिया में भी प्रेजेंट है, जैसे वेस्टर्न घाट एंड श्रीलंका, दूसरा है इंडा, इंडो बर्मा और तीसरा हिमालय। ये तीन के तीन कहाँ प्रेजेंट है, इंडिया के अंदर। Although all the biodiversity hotspot put together cover less than 2% of the earth land area, तो जितने भी बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है 34, उन, वो कि केवल अर्थ का 2% एरिया ही कवर करते हैं। The number of species they collectively However, is extremely high and strict protection of these hotspot could reduce the ongoing mass extinction by almost thirty percent. तो यहाँ क्या है, सबसे ज़्यादा अमाउंट में स्पीसीज रिचनेस है और इसकी स्पीसीज रिचनेस को बनाने के लिए क्या किया गया है, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट प्रोटेक्शन किए गए हैं इन हॉट स्पॉट का, और जिसकी वजह से इनमें मास एक्सटिंक्शन क्या हो सके, कम हो सके। In India ecologically unique and biodiversity rich region are largely protected as biosphere reserve. India के अंदर भी ऐसे बहुत सारे हॉट स्पॉट का फॉर्मेशन किया गया है जहाँ पर क्या है, जो इकोलॉजिकली यूनिक है और जहाँ पर बायोडाइवर्सिटी क्या है, काफ़ी रिच है। तो ऐसे रीजन को प्रोटेक्ट करके क्या बनाए गए हैं, बायोस्फीयर रिजर्व फॉर्मेशन किए गए हैं। इसके अलावा नेशनल पार्क बनाए गए हैं और सेंचुरीज बनाई गई हैं। India now has 14 biosphere reserve, 90 national park and 448 wildlife sanctuaries. तो इंडिया के अंदर इनके नंबर इतने ही हैं। थोड़ा पुराना रिकॉर्ड है, अभी ये थोड़ा चेंज हो चुका है। India has also a history of religious and cultural traditions in emphasizes protection of nature. तो इंडिया के अंदर क्या है, इंडिया एक रिलीजियस कंट्री है जहाँ पर कल्चरल ट्रेडिशंस हैं और कल्चरल ट्रेडिशंस के अंदर हम क्या पढ़ते हैं, अपने नेचर के प्रोटेक्शन के बारे में पढ़ते हैं। In many cultures tract of forest were set aside and all the trees and wildlife within the were venerated and given total protection. कुछ ऐसे भी कंट्रीज़ हैं, ऐसे कल्चर हैं आ, इंडिया के अंदर भी जहाँ पर पूरे फॉरेस्ट को क्या माना जाता है, देवी देवता माना जाता है और सारी जितनी भी वहाँ की ट्रीज़ हैं, वाइल्ड लाइफ हैं, उन सबको क्या किया जाता है, अच्छे से प्रोटेक्टेड करके रखा जाता है। Such sacred groves are found in Khasi and Jaintia hills of Meghalaya. Khasi और जयंता जो हिल्स हैं मेघालय में, यहाँ पर क्या रहती है, यहाँ पर ऐसे कल्चर वाले पीपल्स रहते हैं जो पूरे फॉरेस्ट को टोटली क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। तो ऐसे एरिया को स्क्रेड ग्रुप से बोला जाता है। इसके अलावा Aravalli hills in Rajasthan, Western Ghat region of Karnataka and Maharashtra and the Surguja, Chanda and Bastar areas of Madhya Pradesh. In Meghalaya the sacred groves are are the last refuges for a large number of rare and threatened plant. तो ये जो हैं इन स्क्रेयर्ड ग्रुप्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा ऐसे प्लांट के नंबर्स हैं जो कि हैं अब केवल उन्हीं एरियाज़ में पाए जाते हैं, बाकी और जगह इनके नंबर नहीं देखने को मिलते हैं। तो इसके बाद हम पढ़ते हैं ex situ conservation. In this approach threatened animal and plant are taken out from their natural habitat and placed to in special setting where they can be protected and given special care. तो ऐसे एनिमल्स जो थ्रेटन हैं नेक्स्ट फ्यूचर में जो एक्सटिन एक्सटिंक्शन की कगार में है, उनको क्या किया जाता है, उनके नेचुरल हैबिटेट से पिक आउट किया जाता है और उन्हें एक स्पेशल केयर के साथ ऐसे एरियाज़ में रखा जाता है जो उनके बिल्कुल नेचुरल हैबिटेट के हो, जैसे कि zoological parks, botanical garden and wildlife safari parks serve this purpose. तो इस पर्पज़ से जूलॉजिकल पार्क्स का फॉर्मेशन किया गया है, बॉटनिकल गार्डन और वाइल्ड लाइफ सफारी का। There are many animals that have become extinct in wild but become continue to be maintained in zoological parks. In recent years, ex situ conservation has advanced beyond keeping threatened species in enclosure. Now, gametes of threatened species can be prevented in viable and fertile conditions for long period using crypto cry, uh, cry, cryopreservation technique. Eggs can be fertilized in vitro and plant can be propagate using tissue culture method. Seed of different genetic strains of uh, commercially important plant can be kept for long period in seed bank. तो इन सारी चीज़ों के लिए ex situ के अंदर क्या किया जाता है, ex situ के अंदर जो ऐसे प्लांट हैं जिनके नंबर्स कम हैं उनके लिए टिश्यू कल्चर टेक्निक के द्वारा या फिर उनके जर्म प्लाज्म को क्रायो प्रिजर्वेशन की टेक्निक के द्वारा काफ़ी लंबे समय तक हम रख सकते हैं। इसके अलावा उनके एग को भी इन विट्रो कंडीशंस में फर्टिलाइज़ करने का काम किया जाता है और उनके जेनेटिक स्ट्रेन को कॉमर्शियली इम्पोर्टेंट प्लांट के जो जेनेटिक स्ट्रेन होते हैं उनको भी काफ़ी लंबे समय तक रखने के लिए हम सीड बैंक का यूज़ करते हैं। Biodiversity no Knows no political boundaries and its conservation is therefore a collective responsibility to all nations. तो बायोडाइवर्सिटी क्या है? कोई भी उसकी पॉलिटिकल बाउंड्रीज नहीं है। सारे के सारे कंट्रीज़ को, सारे नेशंस को इसके कंजर्वेशन के लिए प्रयास करने चाहिए एक साथ मिल करके। The historic conservation of biological diversity, the Earth Summit held in Rio de Janeiro in 1992। तो इसके लिए जो सबसे पहला समिट हुआ था उसका नाम था द अर्थ समिट। इस बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन के लिए कब हुआ था? 1992 में। कहाँ हुआ था? रियो डी जेनेरियो में। Called upon all nation to take appropriate measure for conservation of biodiversity and sustainable utilization of its benefit. यहाँ पर क्या प्रयास के लिए, क्या किस चीज़ के लिए किया गया था कि अपने अपनी कंट्रीज़ की सभी लोग बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करेंगे और उसका सस्टेनेबल यूज़ करेंगे, यूटिलाइजेशन करेंगे अपने बेनिफिट्स के लिए। In a follow up the World Summit and Sustainable Development held in 2002 in Johannesburg, South Africa. और इसके बाद 2002 में एक दूसरा समिट हुआ था जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में। इसमें 190 countries pledged their commitment to achieve by 2010 a significant reduction in the current rate of biodiversity loss at global, regional and local level. तो इसमें ये तय किया गया था कि 2010 तक सभी लोग अपनी जो प्रेजेंट रेट है बायोडाइवर्सिटी लॉस का उसको कम करेंगे, चाहे वो ग्लोबल लेवल पर हो या फिर रीजनल या लोकल लेवल पर हो। तो ये चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट होता है। Thank you.